वेल्कम बैक टू माई चैनल और मेरे चैनल करना में Be Beautiful चैनल जिसमें में हैल्थ और ब्यूटी से रिडियो डियो डिया वीडियो बनाती हूं और आपके साथ शेयर कती हूं अगर आपके भी कोई ऐसी प्रॉब्लम है जो आप जानना चाहते हैं मुझसे तो आप कमेंट कremer एक मौत को छोड़ कर बाकी हर चीज का हर वीमारी का इलाश है करिये लिए क्लोंजी और आप के एक हार को घ्रॉड़ कर एंक हम घ्रॉटी टो वीडियो बीडियों करने वाले हम भीक्निफिक्स नीजाऋ कॉँधिसे और को छाना देखे से ने ने रिप जिससे मेरी ऐसे ही यूसफुल वीडियो आगे भी आप तक पहुंचते रहें कलोंची में आइरन, सोडियम, कैल्शियम, पोटेशियम, फाइबर और अमीनो एसिड्स होते हैं इसमें 15 तरह के अमीनो एसिड्स होते हैं एक प्रोटीन है अगर किसी में भी प्रोटीन की कमी है प्रोटीन बहुत ज़रूरत है आपको अपनी बोडी के लिए तो आप यह आज से स्टार्ट कर दें आपको इसकी की कोई भी प्रोटीन है माली जे मुहासे हैं अकने हैं रैशिज है या डाकने से डलने से रंगोरा कर ना चाहते हैं अचैरे पर निशान दाख दब्डबनें सारी ही प्रॉब्रम का सलुशन है एक है वो है यह आप इसका पेस्ट बनाईए इसका पाउडर बनाईए उसको रोज वाटर में या फिर आप दूद में या फिर आप दही में किसी भी चीज में मिक्स करके इसको अपने चैरे पर डेली आपको लगाना है पांच मिनट के देखेंगे कि चैरे की स्किन की बहुत सारी प्रॉब्लम दूर होने लगी है और आपका साफ सुत्रा गोरा स्किन ग्लोइंग होने लगी है सेकिंड जो यूज है वह इसका बालों के लिए बहुत जबर्दस यूज आप यकीन नहीं करेंगे अगर आपको गंजा पनाने लगा लीजे उससे यह बहुत अधा मतलब आप वही बेनिफिट होगा या तो फिर आप इसका ओल बना ओल भी ले सकते हैं मार्किट से बना हुआ भी निल जाएगा अगर आप चाहते हैं घर पर कलोन जी का बनाना तो मैं आपको फिर किसी वीडियो में शेयर कर दूंग या होने वाले हैं बहुत ही पक्का एक राज है बहुत ही फायदेमन चीज है एक बालू के लिए अब उसके लिए आप चाहे तो इस तरह भी कर सकते हैं कलोंजी ओल ले ले और ओली ले ले लिए दोनों को मिक्स कर लेजिए और उसमें मिलाई आप थोड़ी सी मेहंदी आप मेह मिलाई है बहुत भर के पेस्ट नहीं बनाना है मनलब आप एक चम्मच या ज़र चम्मच या ज़र पतला ही रह गाड़ा नहीं हो इतनी मेंदी आपको मिक्स करनी है तीनों चीजों को मिक्स करके आप गरन कीजिए और हफते में दो आप मसाज किजिए अपने बालों पर एक पता नहीं कितना लंब हो जाएगा लेकिन फिर भी मैं आपको कुछ जरूरी बाते बता देती हूं क्योंकि इसमें इसमें सारी चीजों होती है आईरन, सॉडियम, कैल्शियम, पोटेशियम, फाइबर मैं सब कुछ अभी आपको बताया था तो उसकी वज़से इसका तो इसकी स्मेल बहुत अच्छछ होती है अचार में डालते है इसका आऐ के अचार की समेल तो आप समझनी अच्छी वहली है तो यह क्योंकि आपका जो मझ UP करती है आपका गूड कॉलेस्टोरल को बढ़ाती है यह फैट को बढ़ाती हुशीम हो जाता है हात पेरों में आप मिलेचे और निग लिए अन स्टार्ट करें कि मैं यह स्केण कि आप नाम रागता है क्या जा होता है कि आप धान छोंजी है को पिर पीद्ग वेच कह information दमा कर देमें और दयकिजें यह किसब समय खmar reviewing खेंद प्रेम में सिंगेब सुन्री फें इस बार जो में नहीं पहने चलोंजी से दूर कर सकते हैं अगर आपको हाई वीपी की प्रविलम है कॉलेस्टरॉल आपका सहीन ही रहता है अपनि आस्थमा की प्रविलम है बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और आपको हड्यों का दर्द है जो डोगों हड़्यों का फेन होन जाता है इंगलियों में जोडों में हाथ पैरों में जोडों में दरफ उचाहता है वह भी इससे ठीक हो जाएगा कर आप इसको रेगॉलर यूजर करते नंढुजम आप डू जूढ़ करते हैं तो इसमें कोपर बहुत ज्यादा गड़ा दूर करता है। आपका ब्लब्लम को दूर करता है। अगर आपको मेमरी लोस प्रावलम है। चोट चोटी चीज़े बूल जाता है तो आज से ही कलोजी लेन अच्टार्ट करें सब्सक्राइब को बढा देगा। भलड को साफ करती है, पेट को साफ करती है। के विद्ध ळेखन little AI एपकी एक विद्ध इसकुते रहें में हम स्थार के खांड़ी रखते हैं तो बहुत सब्छ冷्व के इसको स्टर्ड के लेना कर दियते चु an cel कि इसके बालों के बालों के लिए कि तना बाइधे सीसी है तो साज्बोब मैं आपको बताओं तो इसके लिए मैं अलग से एक विडियो बनाऊंगी तो बहुत सारी चीज़े आप कलोंजी ओयल से भी दूर कर सकते हैं नए बाल तो यह उगाता ही है साथ ही आपकी बॉड़ी को भी हल्दी रखता है आपकी स्किन को भी हल्दी रखता है और है तो आपक लोगों तक बचाएए जिन लोगों को नहीं बताया है और अब मैं बतारी हूं आपको कि इसको लेना मतलग किस तरह से है कितना लेना है तो दोस्तों या तो आप इसका पॉड़र बना के लख लीजे जब भी आप खाना खा रहे है वन पिंच पॉड़र ले और अपनी किसी भी टाइम इसका इतना लें वन पिंच के करीब आप यह लें बहुत जादा नहीं लेना है भरके क्योंकि मैंने बताया इसमें 15 तरह के अमीनो एसिट्स होते हैं तो जैसे कि बोलते हैं कि तासीर गरम है इस चीज की तो इसकी कलोंजी की तासीर बहुत जादा गरम होती है तो आप इसको ना लें अब इसको लेने का जो सही जो टाइम है ना सर्दिया जल डी है तो अभी इसको लेने का पूरी सर्दियो आराम से आप इसको ले सकते हैं लेकिन गरमियों में ना लें एक तो अगर आप प्रेगनेंट लेडी है तो भी लोग समझते होंगे तो इस जब अगर खा लिजे अगर खाना चाहेंगे टेस्ट वेस्ट कुछ ऐसा होता नहीं है इसका बस थोड़ी समेल होती है स्मेल कोई खराब नहीं अच्छी स्मेल है और या तो फिर आप इसको ले लिजे तो दोस्तों बहुत ही अच्छी चीज है मैंने स्टार्ट कर दिया है लेना से ही तो आप भी ज़रूर कीजेगा अगर हेल्दी रहना चाहते हैं तो बहुत सारी प्रोब्लम जट से दूर होने लगेंगी आपकी और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लिजेगा अगर वीडियो अच्छी लगी प्लीज लाइक भी कर दिज कर दिजेगा जिससे ऐसी यूसफुल वीडियो आगे भी आपको मिलती रहें थैंक्स पर वाचिए